विश्व में भारत की प्रतिष्ठा उसके व्यापारियों के कारण है। देश की प्रगति में उनका बहुत बड़ा योगदान है। मैं व्यापारियों की ताकत से वाकिफ हूँ, इसलिए व्यापारियों के हितों की रक्षा के लिए उनकी विभिन्न मांगों को लेकर अगले पंद्रह दिनों में मुंबई में एक व्यापक बैठक की जाएगी। विपणन एवं अल्पसंख्यक विकास राज्य मंत्री अब्दुल सत्तार ने पुख्ता आश्वासन दिया कि जिस सड़क पर वे चल रहे हैं उसे हटा दिया जाएगा। महाराष्ट्र राज्य व्यापारी कार्रवाई समिति द्वारा पुणे के श्री गणेश कला क्रीड़ा मंच पर एक दिवसीय राज्यव्यापी व्यापारी सम्मेलन का आयोजन किया गया। उस वक्त सत्तार बोल रहे थे। इस अवसर पर राष्ट्रीय व्यापारी कल्याण बोर्ड के अध्यक्ष Sunil Singhi, chamber of association of Maharashtra industries and trade के अध्यक्ष दीपेन अग्रवाल और अध्यक्ष Mohan Gurnani, Maharashtra chamber of commerce industries एवं एग्रीकल्चर के अध्यक्ष Lalit Gandhi, federation of association of Maharashtra अध्यक्ष Jitendra Shah, the grain rice and oil seeds merchants association के अध्यक्ष शरद भाई Maru, state merchants action committee के संयोजक और द पूना मर्चेंट्स चैम्बर के अध्यक्ष Rajendra Bhatia, all India consumer panchayat के उपाध्यक्ष सूर्यकांत पाठक के अध्यक्ष Indian chamber of commerce and industry के पूर्व बाबूलाल गुप्ता मंच पर मोहन जोशी व अन्य मौजूद थे। इस अवसर पर सत्तार को पुनेरी पगड़ी और सम्मान चिन्ह देकर सम्मानित किया गया। अब्दुल सत्तार ने कहा, अर्थव्यवस्था में व्यवसायियों का बड़ा योगदान है, साथ ही व्यापारी किसानों के हितों के लिए एक महत्वपूर्ण कारक है, इसलिए हमारी भूमिका व्यापारियों को न्याय दिलाना है। आज के राज्यव्यापी व्यापारी सम्मेलन के अवसर पर मैंने उनके प्रश्न सुने। उन्होंने कहा कि मैं इसे मुख्यमंत्री और दोनों उप मुख्यमंत्रियों तक पहुंचाने की गारंटी देता हूं। व्यापारियों के हित के सभी मुद्दों पर अगले पंद्रह दिनों में मुंबई में बैठक होने का जिक्र करते हुए सत्तार ने सभी संबंधित विभागों के सचिवों और अधिकारियों के मौजूद रहने का निर्देश देते हुए यह भी निर्देश दिया कि विपणन निदेशक इस बैठक की तैयारी शुरू कर दे। इस बैठक के बाद व्यापारियों के मुद्दों को सुलझाने के लिए अगले पंद्रह दिनों में मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे, उप मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस और अजीत पवार के साथ बैठक की जाएगी। दिसंबर में विधानमंडल का सत्र है। सत्तार ने यह भी आश्वासन दिया कि उपकर को समाप्त करने सहित बाजार समिति के नियमों और शर्तों में प्रस्तावित बदलावों को भी विधानमंडल में पेश किया जाएगा। महाराष्ट्र राज्य व्यापारी परिषद में राज्य भर से बड़ी संख्या में व्यापारी आए हैं। इस मौके पर उन्होंने इस बात की सराहना भी की कि व्यापारियों के बीच ऐसी एकता उन्होंने पहली बार देखी। सुनील सिंघी ने कहा, व्यापारियों के हित के लिए आजादी के बाद पहली बार राष्ट्रीय व्यापारी कल्याण बोर्ड की स्थापना की गई है। अब व्यापारियों को अपनी समस्याओं के समाधान के लिए सड़कों पर उतरने की जरूरत नहीं पड़ेगी। संगठन के माध्यम से हम मिलजुल कर संवाद करके समस्याओं का समाधान कर सकते हैं। केंद्र सरकार ने व्यापारियों को उम्र के बाद तीन हजार रुपये पेंशन देने का अहम फैसला लिया है।
साथ ही सभी प्रकार के लाइसेंस के लिए सिंगल विंडो योजना लागू की जाएगी। उन्होंने यह भी कहा कि हम यह सुनिश्चित करने के लिए हैं कि व्यापारियों के स्वाभिमान और सम्मान पर आँच न आए। परिचय में राजेंद्र बांठिया ने व्यापारियों की विभिन्न मांगों की समीक्षा की। उन्होंने कहा, आज प्रदेश का व्यापारी परेशान है, उनके बिजनेस में कई दिक्कतें आ रही हैं। राज्य में व्यावसायिक गतिविधियों को जीवन शक्ति प्रदान करने के लिए दोहरे कराधान को समाप्त करना आवश्यक है। पारंपरिक व्यापार विलुप्त होने की कगार पर है। बाजार परिसर में 40 प्रतिशत व्यापार कम हो गया है। यदि पारंपरिक व्यापार को संरक्षित करना है तो महाराष्ट्र से बाजार समिति कर यानी उपकर को बाहर करना अनिवार्य है। सेस रद्द करने की मांग पर उपस्थित व्यापारियों ने जोरदार तालियां बजाईं। Chamber of association of Maharashtra industries and trade के अध्यक्ष दीपेन अग्रवाल ने कहा कि एपीएमसी अधिनियम को तत्काल प्रभाव से निरस्त किया जाना चाहिए, क्योंकि यह भ्रष्टाचार का केंद्र और राजनीतिक पुनर्वास का केंद्र है। एमपीएमसी को किसानों के हितों की रक्षा करने और उनकी उपज की समय पर डिलीवरी सुनिश्चित करने के लिए अधिनियमित किया गया था, लेकिन अब एमपीएमसी उनके लिए असुविधा पैदा कर रहा है और व्यापारियों को इसका लाभ नहीं मिल रहा है। उन्होंने कहा कि सभी निगमों में एलबीटी विभाग को तत्काल प्रभाव से या 31 मार्च 2024 तक बंद कर दिया जाना चाहिए, क्योंकि मूल्यांकन के नाम पर व्यापारियों को परेशान किया जा रहा है और सर्वोत्तम निर्णय मूल्यांकन आदेशों के माध्यम से व्यापारियों पर काल्पनिक दायित्व थोपा जा रहा है। सड़कों पर उतरे बिना व्यापारिक समस्याएं हल नहीं होंगी। कारोबारियों को अपनी एकता और ताकत दिखानी चाहिए। व्यापारी टैक्स की जटिल प्रक्रिया में फंसे हुए हैं। व्यापारियों और सरकार के बीच बातचीत होनी चाहिए। विभिन्न व्यापार संघों के पदाधिकारियों ने बाजार समिति उपकर रद्द करने, एमपीएमसी के पुराने कानूनों में संशोधन, एफएसएसएआई अधिनियम और जीएसटी के दमनकारी प्रावधानों को रद्द करने जैसी मांगे की। nagpur से INBCN NEWS के लिए अभिषेक पानसी की रिपोर्ट।